आज तुम्हें एक राजा और मुर्क बंदर की कहानी सुनाता हूँ एक राजा था वह अपने राज्य में अपने परजा के साथ बहुत खुसी से जीवन जी रहा था एक बार वह जेंगल में अपने सैनिकों के साथ सिकार करने गया सिकार करते समय वह घोड़े को छोड़कर पैदल चलने लगा तभी उसके रास्ते में एक साप था लेकिन राजा की नजर उस पे नहीं पड़ी और राजा एक पेड़ के पास था तभी उस पेड़ से एक बंदर आवाज करने लगा राजा का ध्यान जब उस बंदर पे गया तो राजा ने देखा कि बंदर साप के और इसारा कर रहा है ये देखकर राजा तुरंट पीछे हटिया नहीं तो उसे साप काठी डालता इसके बाद राजा उस बंदर पे बहुत खुस हुआ राजा ने अपने सैनिकों को कहा कि ये बंदर को पकड़ लो और हमारे महल में ले चलो राजा के सैनिक उस बंदर को लेकर महल में आ गए अब राजा उस बंदर पे बहुत विश्वास करने लगा राजा ने सोचा ये बुद्धिमान बंदर है इसने मेरी जान बचा दी सांप से अब ये मेरा दोस्त है राजा उसके साथ ही सोने लगा उसके साथ ही खेलने लगा बंदर भी अब राजा की हर बात मानता उसे कभी पेड़ से फल लाके तोड़ता कभी उसे उचल कुद करता उसके मंत्री उसे मना करते थे कि महाराज इस बंदर पे विस्वास इतना मत कीजे लेकिन राजा किसी की बात नहीं मानता था उसे बंदर पे पूरा यकिन था वह राजा के राज महल में ही सोता एक बार राजा सो रहे थे और उनका बंदर राजा के लिए पंखा हिला रहा था ताकि राजा को गर्मी न लगया वहाथ पंखा हिला रहा था तब तक राजा के चेहरे पे एक मक्ही बैठी बंदर ने जोर से पंका जलाया तो मक्ही उड़ गई लेकिन फिर वो नाक पे बैठ गई बंदर ने फिर पंका हिलाया तो कभी वो कान पे जाती कभी नाक पे जाती बंदर परसान हो गया और क्रोधित हो गया उसे गुस्चा गया उसने सोचा ये मक्की तो मेरे राजा को जगा देगी अब मुझे इस मक्की को मार ही देना होगा राजा सोया था उसके बगल में ही उसकी तलवार थी बंदर ने वह तलवार ले ली और जहां जहां मक्की बैठती वहां मानने की कोशिस करती जब मक्की राजा के मुच पे बैटी तो राजा मंदर ने तलवार से उसकी मुच ही कर दी लेकिन मक्की फिर उड़ गई इसके बाद वो नाक पे बैटी राजा के मक्की को देखकर बंदर बहुत गुसा था उसने तलवार से ऐसा वार किया कि मक्खी तोड़ गए लेकिन राजा का नाक ही कट गया अब जब राजा का नाक कट गया वो गुस्य से उठा देखा रहे बंदर तो हाथ में तलवार लिये हुए है तो भी बंदर सांत ने हुआ उसने इसारा किया कि वो मक्की को मार रहा है राजा समझ गया यह महा मुर्क बंदर है आज तो यह मेरी जान ही ले लेता इस तरह से राजा ने फिर उस बंदर को अपने सैनिकों से बोलकर जंगल में भेजवा दिया इस तरह राजा ने उस जंग बंदर से मुक्ति पाई इस कहानी से हमें सिक्षा मिलती है कि हमें मुर्ख दोस्त के साथ नहीं रहना चाहिए मुर्ख दोस्तों से हमें दूर रहना चाहिए नहीं तो हमें हानी ही पहुँचाएंगे कोई लाब नहीं एक बार एक सहर में अकाल पड़ा पूरा सहर खाली हो गया सारे लोग यहां से वहां उस सहर को खाली करके चले गए अब उस सहर में चूहों ने अपना अड़ा जमा लिया चूहों का राजा का नाम मुसक राज था वह अपने राजे में चूहों कातंग फेला दिया सहर जगह चूहे दिखने लगे अब वो जब सभी आदमी चले गए सहर छोड़ कर तो चूहों का तो राज हो गया अब चूहे मस्ती से यहाँ वहाँ कुदने लगे जहाँ जी नहीं मिलता तब उसी सहर में एक तलाब था जब उस साल बर साथ बहुत अच्छी हुए तलाब लबालब भर गया लेकिन बगल के जंगल में कोई तलाब नहीं था वहाँ पानी की दिक्कत थी उस जंगल के हाथी के राजा को जब ये पता चला कि सहर के तलाब में बहुत सारा पानी है तो वह बहुत खुस हुआ और अपने सेना के साथ सारे हाथियों को लेकर सहर की और चल गया सहर पर पानी पीने के गया लेकिन रास्ते में बहुत सारे चूहे उसके पैर से दब के मर गए बहुत सारे हाथियों के कारण बहुत सारे चूहे मर गए ये देखकर मुसक राज को बहुत खराब लगा इसके बाद चूहों के राजा ने सोचा ये तो हाथी रो जाएंगे तो रोज हमारे काफी चूहे मारे जाएंगे इस तरह तो मेरा भी नमबर आएगा तब चूहों के राजा ने हाथी से मुलाकात की और हाथी के राजा को बताया कि महराज आप लोग जब आते हैं तो हमारे राज्य के बहुत सारे चूहे मर जाते हैं इसलिए जब आए तो जोर से सहर के पहले चिंगाडे ताकि हमारे चूहे जो हैं रास्ता खाली कर दें और आप लोग पानी पीके चले जाएं गजराज ये बात सुनकर खुश हुआ वहला तुम बुद्धिमान हो हमने तुम्हारी बात मान ली तो ये देकर चुहे के राजा ने कहा कि धन्यबाद महाराज मैं भी कभी आपके काम आऊंगा इसके बाद गजर के बाद उस राज्य के राजा को हाथियों को पकड़ने का सौक चला उसने सोचा कि हाथियों को हम अपने सेना में रखेंगे तो राजा ने अपने सैनिकों को बोल दिया कि जंगल से हाथी पकड़के लाओ अब राजा के सैनिक जंगल में आकर हाथी पकड़ने के लिए हर जग़ जाल बिछा दिये एक बार उसी जाल में हाथियों का राजा घजराज फंस गया वो जोर जोर से चिंगारने लगा तब उसकी आवाज सुनकर एक कवा आया बोला क्या हुआ महराज बोला मैं फंस गया हूँ मेरी मदद करो कवा बोला मैं कैसे मदद कर सकता हूँ आपके जाल को कार देगा ये सुनकर गजराज को अचानक मुशक राज का ध्यान आया चूहों के राजा का इसके बाद उसने कवे को कहा कि जाओ तुम सहर के उस मुशक राज को सुचना दो कि तुम्हारा मित्र जाल में फस गया है जैसे ही कौवे ने उसकी सूचना दी मुसक राज ने अपनी पूरे सेना को कहा कि चलो आज हमें घजराज की सहायता करनी है इसके अज़ पूरे सेनिकों के साथ चूहों का राजा सहर ग्यंगल में आया और उसने जल्दी जल्दी से सारे चुहों ने मिलकर हाथी का जाल काट दिया अब हाथी आजाद हो गया तो हाथी ने कहा कि अब तुम मेरे सचे दोस्तों आज तुमने मेरी जान बचाई इस कहानी से हमें सिक्षा मिलती है कि कोई भी प्राणी छोटा नहीं होता हमें कभी भी किसी के साथ जरूरत पर सकती है इसलिए हमें सभी के साथ अच्छा ब्योहा रखना चाहिए और प्यार से रहना चाहिए